री एग्जाम जब अनाउंस हुआ, सारे बच्चे बहुत अच्छे से पढ़ रहे हैं और सबके स्कोर जो पढ़ने वाला बच्चा है वो बत्तीस, तैंतीस, चौंतीस जरूर आ रहा होगा एवरेज। कुछ बच्चों का और अच्छा भी आ रहा होगा, कुछ बच्चे नीचे होंगे अट्ठाईस, सत्ताईस, कुछ लोग पच्चीस के आसपास होंगे। पच्चीस से नीचे तो बहुत ज्यादा दिक्कत है, पच्चीस से ऊपर भी है तो भी संभावना है कि आप लोग कर लोगे। तो मेरे पास साथी सैंतीस बटे सैंतीस टारगेट करने का, क्योंकि समय मिला है, एक छोटा सा बहुत अच्छा सा प्लान है जिसमें मैं आपका ज्यादा समय नहीं मांगूंगा। बच्चा जो लोगों की बिल्कुल थ्योरी एकदम रिवाइज नहीं है, थ्योरी उतना नहीं आती है, मैं उनको दस से पंद्रह मिनट की एक क्लास डेली संपूर्ण थ्योरी, एक दो चैप्टर डेली, एक दो चैप्टर डेली। अब जैसे जो ये विलोम पर्यायवाची है, इनमें आपको थ्योरी की जरूरत नहीं पड़ती। जैसे वाच्य हुआ, क्रिया हुआ, संज्ञा हुई, भाषा वाला चैप्टर हुआ, समास वाला, संधि वाला, इसमें पड़ती है। तो बहुत ही क्लियर, बहुत ही आसान भाषा में एक आपको एक क्लास दे दिया करूंगा डेली, जिससे कि आपकी थ्योरी में दिक्कत ना आए और ये आपके एग्जाम तक चलेगी। उसके बाद में कल साथी मैंने इसमें तीन से चार मैराथन, ये रिवीजन मैराथन है। ये कैसी मैराथन है? Revision marathon. इसमें आपका हर एक मैराथन से अब तीस प्लस क्वेश्चन सीधे फंसेंगे, इसमें कोई दो राय मत रखना। इसकी पहली मैराथन कल तीन अगस्त को है। ये पहली मैराथन कब है? कल तीन अगस्त। एक ये तो फुल रिवीजन की हो जाएगी, ये फुल रिवीजन। एक केवल साहित्य पुरस्कार, रचना पुरस्कार, जितना भी आप में अटक रहे हो, जितने भी कठिन पूछ ली जाए, देवी शंकर अवस्थी हो, कोई भी इंदु शर्मा अंतर्राष्ट्रीय कथा सम्मान हो, छोटे से छोटा बड़े से बड़ा, सारे पुरस्कार, सारी रचना क्लास में याद करा दूंगा। दो और साथी मैराथन सोच रहा हूं हिंदी की मिक्स, और ये मतलब इसमें ज्यादा समय तो नहीं है क्योंकि मैराथन तो आप लेते ही हो। एक जो क्लास हम लोग परसों पांच अगस्त सोमवार से शुरू करेंगे, पांच अगस्त सोमवार से, यह आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें चालीस नए हम लोग हिंदी के सेट करेंगे। यह क्लास आपको बिल्कुल वैसी लगेगी जैसा पेपर है, बिल्कुल पेपर जैसे वैसे सैंतीस के सैंतीस क्वेश्चन बिल्कुल पेपर से मैच कराते हुए। तो इसको आप किसी भी कीमत पर मत छोड़ना, सब कुछ छोड़ देना, इसे मत छोड़ना। तो हिंदी इन तीन चीजों से बढ़िया हो जाएगी, ज्यादा समय नहीं ले रहा, दस पंद्रह मिनट के डेली थ्योरी, तो कितने समय गया तुम्हारा, चलते चलते भी कर लोगे, वो भी जब जब तुम्हें जरूरत हो। और बाकी ये जो सेट है यही तुम्हारा काम कर देंगे। और फिर पूरे रिवीजन के लिए मैं तीन से चार मैराथन ले रहा हूं, जिसमें पहली मैराथन कल है। इसके बाद में मुझे हंड्रेड टेन परसेंट है कि कोई भी सैंतीस बटे सैंतीस रोक नहीं सकता, लेकिन बशर्ते कि आप ये क्लास ले लो। तो इसमें ऐसा नहीं कि मैं आपसे डेली दो घंटे मांग रहा हूं, ये तो केवल एक ही घंटे मांग रहा हूं रीजनिंग। इसमें जो हिंदी का सेट है रोज रात आठ बजे, और इसमें तीन चार मैराथन बीस दिन आराम से तीन चार मैराथन हम लोग हर हफ्ते एक रख सकते हैं।
दूसरी चीज आ जाती है कि हम लोग जो साथी अपना हिंदी में कोई इश्यू नहीं आने का, हिंदी में बस इतनी छोटी सी एक्सरसाइज कर लो, काम हो जाएगा। अब आ जाता है साथी मानसिक अभिरुचि पर दो क्लास और लूंगा, इसमें काम खत्म कर दूंगा। आ जाता है सामान्य ज्ञान, अड़तीस क्वेश्चन है और इस बार पैंतीस छत्तीस का टारगेट है। पैंतीस छत्तीस के टारगेट को दो भागों में बांटा, एक तो history, polity, geography, science, eco और यूपी जीके, ठीक है भैया, ये वाला। इसके मान लो साथी आप पंद्रह सोलह क्वेश्चन, सत्रह से बीस क्वेश्चन ये साथी विविध के आते, जो ये टॉपिक है विविध के आते और विविध के कौन से टॉपिक है, ये वाले टॉपिक है। उत्तर प्रदेश, भारत की कृषि, जीएसटी, मानवाधिकार, आंतरिक सुरक्षा, आतंकवाद, साइबर क्राइम, सोशल मीडिया, अनुसंधान, खोज, पुरस्कार, सम्मान, पुस्तक लेखक, पुलिस, सामान्य प्रशासनिक व्यवस्था, उत्तर प्रदेश में राजस्व, वाणिज्य, व्यापार, जनसंख्या, पर्यावरण, नगरीकरण, भारत और उसके पड़ोसी देश के बीच संबंध, विमुद्रीकरण, कला संस्कृति। ये टॉपिक है जिनसे आप लगभग बीस प्रश्न देखते हो और हल्के प्रश्न आप कर पाओगे, अच्छे प्रश्न आप नहीं कर पाओगे। तो पहले मेरा टारगेट ये है, फिर पांच से कुछ, पांच से छह क्वेश्चन जो करंट अफेयर वाले हैं, फिर टारगेट वो है। हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी को आप आराम से कर लोगे, यूपी जी के भी यहां पर अच्छे से कराया जा रहा है। अगर तुम लोग ये बीस प्रश्न ये कर लेते हो और पांच छह प्रश्न ये कर लेते हो तो पच्चीस छब्बीस ये और तेरह चौदह क्वेश्चन हो जाते हैं वो हिस्ट्री पॉलिटी वाले। आराम से हम लोग इस बार पैंतीस छत्तीस। और बच्चा मैं अपनी मम्मी की कसम खा के कह रहा हूं, इस बार एक भी क्वेश्चन, पिछली बार कोई क्वेश्चन बाहर नहीं आएगा पढ़ाई में से। ये सत्रह के सत्रह टॉपिक कैसे, देखो ये टॉपिक हमारा हो चुका है, ये टॉपिक हमारा हो चुका है, ये टॉपिक बच्चा हमारा हो चुका है, ठीक है बच्चा, ये चौथा टॉपिक हमारा हो चुका है। कहां मिलेंगे वो भी बता दूंगा, इनके पीडीएफ वगैरह भी कहां मिलेंगे। ये टॉपिक हमारा आज है, इन टॉपिकों को हम लोग ये पुलिस प्रशासनिक सामान्य व्यवस्था के साथ कर लेंगे। पुस्तक और उनके लेखक ये साथी एक ही क्लास में, मतलब मेरा कहने का अर्थ क्या है, तुम मुझसे मेहनत करवा के इसे नौ दस तारीख तक खत्म करवा लो। नौ दस तक क्या करवा लो, इसे साथी खत्म करवा लो, नौ दस भी नहीं, इसे आठ या नौ तारीख में। और इसमें मैं क्लास में याद करा देता हूं, ये रोज रात दस बजे क्लास हो रही है। कब हो रही है? रोज रात दस बजे। और मैं इसे बच्चा क्लास में याद करा देता हूं, जो लोग डेली आ रहे हैं उनसे पूछो। इसका जो पीडीएफ है वो Exampur के एप्लीकेशन पर भी है, जो यूट्यूब के फ्री पीडीएफ वाले सेक्शन में, और जो Exampur का टेलीग्राम है Vivek Sir नोट्स करके उस पर भी पड़ा हुआ, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में। तो ये जो चारों टॉपिक है ये हो चुके, और मैं थोड़ी सी अगर मेहनत मार दूं तो मैं इसको थोड़ा सा कम, कम समय करके इसे सात आठ अगस्त तक कंप्लीट कर दूंगा। अगर सात आठ अगस्त तक ये हमारे टॉपिक कंप्लीट हो जाते हैं तो कहोगे सर फिर इनका पहला रिवीजन कब करवाओगे? तो मैं आपको बताऊंगा बच्चा, इनका जो पहला रिवीजन है इनके पहले रिवीजन के लिए तैयार हो जाइए। इनका पहला रिवीजन आ रहा है आपका, ये कौन सी तारीख है? ये तारीख है 10 अगस्त रात 9 बजे। लो जी पहला रिवीजन, और इसमें क्वेश्चंस के द्वारा ये सत्रह के सत्रह वही टॉपिक है जिनको मैं तुम्हें अभी कराऊंगा। सत्रह के सत्रह वही टॉपिक, इनमें बच्चा 20 क्वेश्चन कोई माई का लाल नहीं रोक सकता। 20 क्वेश्चन 40 नंबर, एक क्लास से तुम्हारे 20 क्वेश्चन 40 नंबर सेट कर दूंगा। लेकिन उसका फायदा कब होगा? जब तुम रोज रात को 10 बजे ये थ्योरी की क्लास लोगे। तुम कितने भी क्वेश्चन कर लेना, तुम्हारा जब तक फाइनल नहीं होगा जब तक तुम पहले इनकी थ्योरी तैयार नहीं कर लेते। और ये थ्योरी मैं कब करा रहा हूं? रात को 10 बजे करा रहा हूं। आज भी साथी आंतरिक सुरक्षा और आतंकवाद है। तो बोलो जो मैंने चीजें अभी तुम्हें बताई है वो तुम्हारी समझ में आ रही है? मान लो कि अगर हम लोग ये क्लास लेते और 10 तारीख को हमारा पहला रिवीजन, तो ये विविध के टॉपिक तो हमारे कंप्लीट हो गए ना। उसके बाद में करंट अफेयर पे लग जाएंगे 11 तारीख से, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 6 दिन चाहिए करंट के लिए। हर दिन एक क्वेश्चन, 6 क्वेश्चन आएंगे, 6 के 6 फंस जाएंगे। अब तुम मेरी बात सुनो, अगर तुम इन्हें नहीं लेते तो ये 20 क्वेश्चन में से तुम लोग 6 या 7 क्वेश्चन करके आओगे। अगर टफ आ जाता है तो तुम लोग इतने भी नहीं करके आओगे। बहुत इजी आ जाता है तो ज्यादा से ज्यादा 10। इसलिए मेरी बात मानो, अगर ये 10 तारीख तक हमारा तैयार हो गया तो सोचो कितना अच्छा रहेगा। हम इसका एक रिवीजन 15-16 के आसपास कर लेंगे और एक रिवीजन बच्चा 19-20 के आसपास कर लेंगे। First revision, second revision, third revision, 3 बार रिवीजन करेंगे इसका। मजा आएगा नहीं आएगा? क्लास में तुमको सब कुछ याद हो जाएगा, इस बात की गारंटी है। लेकिन उसके लिए तुम्हें क्या करना पड़ेगा? क्लास लेनी पड़ेगी। तुम घर पर हाथ पे हाथ रखे बैठकर मॉक टेस्ट लगाओगे, लगाते रहना, मेरी बात को इग्नोर करते रहना। लेकिन मैं तुम्हें ईमानदारी से बता रहा हूं, तुम पछताओगे, कहोगे सर ये क्लास ले लेता। इसलिए जो भरोसा करते हैं और जिन्होंने पहले आया हुआ देखा है कि इस व्यक्ति का पढ़ाया हुआ फंसता है, पहले क्या थी, तुमने 1-2 दिन 3 दिन पहले क्लास ली मैराथन, रिवीजन का समय नहीं मिलता, तो मेरे कहने से इसे 10 अभी ले लो, अभी लगातार मेरे साथ 10 तारीख तक रहो। मुझे धक्का दे दे के, मुझसे कह कह के सुना सुना के कि भैया वादा कर देते हो पूरा नहीं कर रहे हो, इसे 8-9 अगस्त तक निपटा लो। 8-9 अगस्त तक ये सारे टॉपिक मुझ पर खत्म करवा लो। और डेली 2-3 घंटे 4 घंटे चाहिए मुझे तुम्हारे। 10 से 1 बज सकता है, 10 से 2 बज सकते हैं। मेरी तबीयत खराब है, तुमसे वीक हूं, फिर भी मैं खड़ा हूं। अब तुम कहो, तुम देख लो अपने आप को। 60,000 वैकेंसी है, मरी मरी वीडियो 1-1.5 लाख चली जाती है, फिर भी डबल लोग क्लास देख रहे हैं। इसलिए मैं सोचना क्लास देखने वाले नहीं है। 5 लाख ना देख रहे हो, लेकिन मरे मरे उतने जरूर देख रहे हैं कि जो बिल्कुल डेडिकेटेड है और एग्जाम निकाल लेंगे। तो ये 26 25 26 क्वेश्चन मेरे हाथ में विविध और करंट अफेयर्स के, उसकी भी बहुत प्यारी सी क्लास है करंट अफेयर वाली भी। इस बार अड़तीस बटे अड़तीस पर पूरा टारगेट है। फिर बच्ची आपकी हिस्ट्री पॉलिटी उसे तो तुम मरे मरे वैसे भी कर लोगे, उसमें तुम गलती नहीं करोगे। तो तुम लोग ये तैयार हो ना?
इसलिए रात को 10 बजे ये जो आतंकवाद वाली क्लास है, आंतरिक सुरक्षा, इसे छोड़ना मत। आज रात 10 बजे से लग जाओ, रोज रात 10 बजे 3-4 घंटे दे दो शांति से। तुम्हारे 40 नंबर 10 तारीख तक तैयार करा दूंगा। 10 तारीख की क्लास में जब तुम रिवीजन करोगे, तुम नाचोगे, पूरी छतों पे घूमोगे, चिल्लाओगे, 40 नंबर हाथ में आगे क्लास है। फिर दूसरा रिवीजन कराऊंगा, तीसरा रिवीजन। और हिंदी का तुम्हें प्लान बताई दिया, यही मेरे पास था। अभी यूपी जीके की क्लास शुरू हो चुकी है। कौन कौन इस प्लान में शामिल है, कौन कौन रात 10 बजे जुड़ रहे हैं, कमेंट्स करके बता देना। और तुम्हें खुद महसूस हो जाएगा अगर तुमने पूरी क्लास ली कि इस क्लास से कुछ बाहर नहीं आना। 4 क्लास मेरी हो चुकी है। अब तुम पूछोगे वो 4 क्लास तुम्हें कहां मिलेंगी, तो यहां Exampur की स्पेशल इवेंट में देख लेना, ये चारों की चारों क्लास आपको यहां पे मिल जाएंगी। जितनी भी है, कृषि मिल गई, जीएसटी मिल गई, इसी के नीचे आपको मानवाधिकार, इसी के नीचे आपको विमुद्रीकरण मिल जाएगी। इसकी मैं अलग से प्लेलिस्ट भी बना देता हूं। इसका पीडीएफ Exampur ऑफिशियल जो Vivek Sir नोट्स करके टेलीग्राम चैनल है उस पर मिल जाएगा। देख लो, उस समय हिंदी में 20,000 थे या 5.5 है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये एग्जाम निकालने वाले बच्चे हैं। तुम भरोसा करके टिक जाना, तुम एग्जाम ना निकाल के जाओ। अगर तुम्हारा इसमें पढ़ाया हुआ बाहर आ जाए कोई भी क्वेश्चन जिसमें कुत्ता खाए उसमें खिला देना, ये वादा है मेरा, समझे। और ये कभी झूठा नहीं जाने दिया है, कभी झूठा नहीं गया, चाहे लेखपाल हो, चाहे एसआई हो, चाहे कोई भर्ती हो। अगर उस मेहनत से पढ़ाया तो पेपर को डिट्टो फंसाया। एक दो क्वेश्चन के नहीं कहता, लेकिन 38 में से 35-36 टारगेट कर लोगे, बस इतना सा था। अगर अब भी तुम्हारे बस की नहीं है तो मॉक टेस्ट, मॉक टेस्ट लगा के सोच रहे हो कि तुम मॉक टेस्ट लगा के प्रधानमंत्री के फूफा बन जाओगे, नहीं बन पाओगे जब तक तुम एक बार फिर से थ्योरी बढ़िया रिवीजन नहीं करोगे। आज के लिए इतना ही। सुयश सर की क्लास में चले।